नमस्कार साथियों, मैं प्रदीप कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Yatri Suvidha में। देखिए साथियों, railway L T T Lokmanya Tilak terminal और गोरखपुर के बीच में कई सारी समर स्पेशल ट्रेनें चला रहा है। बहुत सारे लोगों ने कंफर्म टिकट बुक कर रखा है, लेकिन बहुत सारे लोगों का टिकट अभी भी वेटिंग में है और कंफर्म होने के चांसेस भी बहुत कम हैं। तो ऐसे में आज मैं आपको बताने वाला हूं एक समर स्पेशल ट्रेन के बारे में जो कि पूरी तरीके से अनारक्षित है, मतलब इसमें जनरल डब्बे लगाए गए हैं और ये summer special train L T T Lokmanya Tilak terminal और गोरखपुर के बीच चलाई जा रही है। बहुत सारे लोगों को इसके बारे में पता है और बहुत सारे लोगों को इसके बारे में नहीं भी पता है। तो अगर आप भी एल टी टी या से गोरखपुर के बीच और ट्रैवल करना चाहते हैं लोकमान्य तिलक टर्मिनल और गोरखपुर के बीच में, और आपने कंफर्म टिकट बुक नहीं किया है, आपको कंफर्म टिकट नहीं मिला है या आपका टिकट वेटिंग में है, तो ऐसे में आप जनरल टिकट लेकर के इस ट्रेन में यात्रा कर सकते हैं। और train number zero double one two three या zero double one two four Lokmanya Tilak terminal Gorakhpur, Lokmanya Tilak terminal अनारक्षित साप्ताहिक समर स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है साथियों। ये तो आ, ये जनरल डब्बे वाली special train है, मतलब आपको सिर्फ काउंटर पे जाना है, जनरल टिकट लेना है और इस ट्रेन में बैठ करके अपनी यात्रा को पूरा करना है। साथियों, लोकमान्य तिलक टर्मिनल से ये ट्रेन अट्ठाईस अप्रैल से उनतीस मई दो हज़ार तेईस तक चलाई जा रही है, मतलब इस ट्रेन की शुरुआत अट्ठाईस अप्रैल से हो चुकी है। तो अगर आप भी L T T Lokmanya Tilak terminal से गोरखपुर जाना चाहते हैं तो एल टी टी लोकमान्य तिलक से तिलक टर्मिनल से गोरखपुर के लिए आपको ये ट्रेन हर शुक्रवार को मिल जाएगी। हर शुक्रवार को ये train L T T Lokmanya Tilak terminal से गोरखपुर के लिए चलाई जा रही है। इसी तरह अगर हम बात करें गोरखपुर से, तो ये ट्रेन उनतीस अप्रैल से बीस मई तक हर शनिवार को चलाई जा रही है। तो अगर आप लोकमान्य तिलक टर्मिनल से गोरखपुर जाना चाहते हैं तो ध्यान रखें, शुक्रवार का दिन अट्ठाईस अप्रैल से उन्नीस मई के बीच में आप इस ट्रेन में यात्रा कर सकते हैं, जनरल टिकट लेकर के यात्रा कर सकते हैं। इसी तरह अगर आप गोरखपुर से L T T Lokmanya Tilak terminal जाना चाहते हैं तो उनतीस अप्रैल से बीस मई तक ये ट्रेन चलने वाली है पूरी तरीके से, और शनिवार को ये ट्रेन आपको मिल जाएगी गोरखपुर से। अगर बात करें इसकी ट्रेन की टाइमिंग की, तो आपको लोकमान्य तिलक टर्मिनल से ये ट्रेन दोपहर में बारह बज के पंद्रह मिनट पर मिल जाएगी। तो इसका ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना रखा है जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ, वहाँ से चेक करें इसका पूरा टाइम टेबल वगैरह पूरी डिटेल। तो ये एकमात्र ऐसी ट्रेन है अकॉर्डिंग टू मी जो कि L T T लोकमान्य तिलक टर्मिनल से गोरखपुर के बीच चलाई जा रही है, जो कि पूरी तरीके से जनरल डब्बे वाली ट्रेन है। तो जनरल टिकट लीजिए और इसमें यात्रा कीजिए। तो वीडियो अच्छा लगा उसे लाइक कर देना। summer special train की जानकारी को सबसे पहले पाने के लिए या रेलवे अपडेट को सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का नोटिफिकेशन जरूर दबाना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।